आप सब के लिए माता जी की कृपा माता जी का संदेश क्या है हम देखते हैं बहुत अच्छे से आप प्रणाम कर लिजेगा क्योंकि ये रीडिंग आज साम और कल के लिए भी है वैसे तो ये टाइमलेस रीडिंग रहता है फिर भी मुझे ऐसा लग रहा है कुछ लोग अपने creativity पर ध्यान दे रहे हैं और कुछ लोग competition की तयारी कर रहे हैं तो आपके लिए कहीं न कहीं संदेश है कि आप पूरी तरीके से अच्छे से माता सरस्वती माता जी का पूजन करें और जब आप पढ़ाई करने के लिए बैठते हैं या कोई भी कार ये जो आप सीख रहे हैं मुझे ऐसा भी लग रहा है कुछ लोग कुछ creative field में कुछ करना चाहते हैं और वो सीख रहे हैं किस भी प्रकार से आप painting हो सकता है अनृत्य हो सकता है संगीत हो सकता है तो आप जब भी कुछ भी सीखें कुछ भी पढ़ाई करें उससे पहले आप मा सरस्वती माता जी को प्रणाम कीजेगा गंपती जी को प्रणाम कीजेगा उसके बाद आप स्टार्ट कीजेगा आप देखेंगे आपका जो कारे है बिल्कुल बाधित नहीं होगा और बहुत अच्छे तरीके से कारे होगा कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि आप में से कुछ लोग अल्रेडी एक light worker मुझे नजर आ रहे हैं किसी भी प्रकार से आप लोगों की मदद करते हैं मुझे देखिए मैंने कहा मदद करते हैं आप तहीं न कहीं मदद करते हैं और ये जो आप मदद करते हैं इससे आपको आपका जो future है वो भी काफी ज़्यादा bright नजर आ रहा है क्योंकि आप जो दे रहे हैं लोगों को वो दस गुना होकर आपको मिलेगा आप इसलिए नहीं कर रहे हैं कि आप आपको वो चीज वापस मिले इसलिए आपनी स्वार्थ भाव से आप जो कारे कर रहे हैं आप जो भलाई का कारे कर रहे हैं उसके लिए कहीं न कहीं माता जी की क्रिपा आपके उपर है देखिए आप मा सर सेहत का ध्यान रखे जहां तक हो से के पॉस्टिक भोजन आप कीजिए वैसे भी कुछ लोग बहुत जादा ध्यान रख रहे हैं ऐसे ही रखे और प्राक्रितिक चीजों का प्रयोग बहुत अच्छे से बहुत अच्छे तरीके से कीजिए चाहे आप किसी भी प्रकार से फेस पर अप्लाई करते हैं या बालों पर अप्लाई करते हैं प्राक्रितिक चीजों का प्रयोग जितना ज्यादा आप करेंगे खाने में लगाने में उतना ज्यादा आपके लिए बहुत ज्यादा अच्छ रहेगा और कहीं न कहीं मुझे ऐसा लग रहे है आपके पर्सनल रागते हैं तब आप धर्ती माता का चरेंस पर जरूर कीजिएगा टेक क्यार